कि नमस्कार साथियों मैं अभिशेक और अभू आपका प्यारा बूटानी सर आपके साथ मजूद हूँ एक अच्छे से छोटा सा एक टॉपिक आपका जो आपका एक्जाम में कई वार पूछा जाता है चाहे कोई भी आप परिक्षा दें वहाँ पर आपसे टॉपिक पूछी लिया जाता है रूल शब्द योगिक शब्द योग रूल शब्द दो तीन मिनट में इसका टंटा बच्चा हम लोग आपसे कामेशा के लिए गतम कर देंगे एक ही बार में आप समझ जाएंगे कि इसक आपसे कहें रचना के आधार पर चाहे वो आपसे कहें बनावट के आधार पर और चाहे वो आपसे कहें विच्पत्य के आधार पर तो आप कह देंगे कि इसके भिद होते हैं तीन अगर वो कहें कौन-कौन से तीनों के नाम बता देंगे आप पहला आपका हो जाता है रूल शब्द अब समस्य आती है कि वर पहचानने में तो कुछ भी नहीं करना है बहुत आसान से आपको बता दू कुछ नहीं करना है सिर्फ आप ये देखें कोई भी शब्द हो जैसे ही आप उसको तोड़ें तो एक चीज आप देखें कि क्या उसके सार्थक खंड हो रहे है या न आपके सार्थक खंड थो खंड है सोसे किき या इस सब्द के सार्थक खंड को कोई ईर्थ नहीं सकते हुए पर उनके कोई आर्थ नहीं है तो Plus यहीं सारे शब्द आपके कह लाएंगे आपके रूल छब्द एक्जाम्पिल में आपकैplus पाशु शब्द की साह्थकरनें नहीं हुए यसे मैं कमल आप से तो कमल के नहीं कोब और कलम के भी नहीं होंगे यस आप लोग कहें पंखाडा नहीं गयंदेे कौन कौन से शब्द हैं उनक्ये खंड करने का प्रयास कींदि क्या उसके खंडा कर्स जैसे जंडा सब्सक्राओं यहां तो जंडा शब्ध सक्राइब में नहीं को आप के सारे आपके शब्र कहलाएंगे रूड शब्र बात कतम उब्र उपलत कुछटious लेडूऱ ऑप सार्तक्र नहीं हो पाएंगेगे मेज जी पायाओं च कुछट मिश्च हुआ और दोनुँ ही कैसे हुँ सार्थक शब्द हो दोनुँ ही कैसे हो तो सार्थक शब्द हो नियुभा कोई अरत हुए कुछ एग्जांपल में आपसे मैं कहँ दू तो आप कह सकते हो private कह दू आप विद्या और अल्य तो दोनों के अपने अर्त है विद्या का का भी अर्थ है आले का भी अर्थ है तो विद्यालय आपका हो जाएगा यो आपका योगी शब्द अनाथाले तो अनाथ सब्द का भी अर्थ है आले का भी अर्थ है आपके इसको विश्राम आले भी कह सकते हैं अर्थात की वह आले या वह घर जहां पर विश्राम किया जाए आप इसको व्रद्ध आस्रम भी कह सकते हैं अर्थात की जहां पर व्रद रहते हैं तो दो सब्दों से मिला दोनों ही सार्थक शब्द व्रद्ध भी सार्थक आस्रम भी सार्थक विध्याय भी सार्थक आलाय भी सार्थक अनात्य भी सार्थक आलाय भी सार्थक यह आपके हो योगिक शब्द और योग रूड में बच्चा आप समझो उसे मिलके बने पर किसी एक के लिए फिक्स हो गए वह आपके कहलाएंगे योग रूड शब्द जैसे मैं आपसे कह दूँ दशानन तो दसानन जो शब्द है ये दो शब्दों से मिलकर तो बना है दस और आनन दस का मतलब संखिया अन का मतलब सिर तो जिसके दस सिर हैं परन्तु ये बताओ कि यह कि आप किसी को भी दसानन कहें दोगे यह तो आप उसे कहोगे जिसका अर्थ एक विशिएश विक्तिया वस्तों के लिए रूड अफिक्स हो गया उसे आप कहते हैं दसानन जैसे रावर को अगर लंबा हो गया तो सब्द बनता है लंबोदर लाला जी घुमते हैं महले में तो लंबोदर क्या उनको लंबोदर कहोगे नहीं कहोगे लंबोदर तो गलेश के लिए फिक्स हो गया तो लंबोदर तो गलेश के लिए फिक्स हो गया पीतांबर तो बच्चा पीतांबर की अगर हम बात करें तो पीले वस्त्र अब मैं पीले कपड़े पहन लूँ अगर तो क्या मैं पीतांबर कहला हूंगा आप पीले कपड़े पहने आप कहो मैं पीतांबर हूं नहीं पीतांबर शब्दों एक विशेज वक्ति के लिए रूड हो गया है फिक्स हो गया है तो दसान से पांच रुपए की नील और पोतलों गले में और काव में नील कंट हूं कोई मानेगा नहीं मानेगा मैंने का ना कि मौले वाल थपड़िया देंगे आपको बच्चा आप थोड़ी नील कंट कहला होगे कि वो तो शंकर के लिए फिक्स हो गया तो ऐसे सब्द जो दो या दो शंट हो ही ना सकें वह आपके कहळाते हैं आपके रूल शब्द जैसे मैं के दूँ शब्द ये शब्द भी कैसा शब्द manufacturers नहीं हो सकते तो इसी प्रकार कि जो और classes के लिए बच्चा आप एक्जामपूर का ऑफिसल एप जरू डाउनलोड करें और मेरी क्लास हो रही है रोज शाम को सस्सी एक्जामपूर पर रोज शाम को चार बजे वहां पर बच्चे में आपको रोज आपको लिए अच्छे परसंद जो हैं वो लेकर आता रहता हूं तो उस सब्सक्राइब करें और एक्जामपूर का ऑफिसल एप्लिकेशन गूगल प्लेश्टोर से अवसर डाउनलोड करें तो मिलते हैं क्लास में तब तक लिए बबाए टाटा जहिंद जैग्जामपूर कर विजए एक्जामपूर